नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग mppsc के जो प्रीलिम्स के पेपर हैं इनके बारे में बात कर रहे हैं। और आपने देखा होगा कि अभी तक हम लोग 2018 तक के जो भी mppsc prelims का पहला पेपर है, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर के नाम से जानते हैं या जीएस पेपर के नाम से जानते हैं या प्रश्न पत्र पहले के नाम से आप लोग जानते हैं, और इसमें जो भी क्वेश्चंस आपके आए हुए हैं उन पर हम लोगों ने विस्तार से चर्चा की हुई है। आज की इस क्लास में हम लोग mppsc prelims 2019 का जो पहला पेपर है, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर के नाम से जानते हैं, इस पर इसमें जो भी क्वेश्चंस आपके शामिल किए गए हैं उन पर हम लोग विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। और अभी तक आपकी mppsc से संबंधित जितनी भी क्लासें ली गई हैं वो आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के नाम से, इसी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। और आप सभी को होगा कि चार सेट होते हैं इसमें ए बी सी डी के रूप में, लेकिन इस बात को आप लोग याद रखिए, कई लोग कंफ्यूजन रहती है कि देखिए सभी चारों सेट में आपके क्वेश्चंस एक समान रहते हैं, बस इनका क्रम बदल जाता है। क्रम कहने का बदलने का मतलब है कि देखिए ए सेट में हो सकता है कि पहले क्वेश्चन नंबर पहले पर हो वो, और अगर बी सेट उठा के देखें या सी या डी, तो हो सकता है कि उसमें क्रम बदल के कोई 25वें नंबर पर, कोई 30वें नंबर पर, कोई 15वें नंबर पर, इस तरह से क्वेश्चंस रख दिया जाएगा। ठीक है, और आप सभी को मालूम होगा कि इसके लिए आपको 2 घंटे का समय मिल जाता है, 100 क्वेश्चंस रहते हैं, 200 नंबर का रहता है, यानी कि एक क्वेश्चंस 2 नंबर का रहता है। और बाकी आपके लिए निर्देश दिए गए हैं, तो इन्हें भी आप लोग अच्छी तरह से पढ़ लिया करिएगा जब भी पेपर आपके हाथ में आता है। और एक बात आप लोग याद रखिएगा, अगर आप लोग हिंदी भाषा में पढ़ रहे हैं और उसमें आपको किसी क्वेश्चंस में कन्फ्यूजन हो रही है तो उसका हिंदी इंग्लिश जो रूपांतरण रहता है उसे ज़रूर आप लोग पढ़ लिया करिएगा। कई क्वेश्चंस क्या होते हैं कि हिंदी में गलत भी छप जाते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इन सब की पीडीएफ आपकी टेलीग्राम पर डाल दी गई है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने मौलिक अधिकारों की सूची से संपत्ति के अधिकार को हटाया है? सैंतीसवां संविधान संशोधन 1975 या अड़तीसवां सैंतीस अड़तीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1975, चवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 या बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976। तो आप सभी को मालूम होगा कि चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था और ये 1978 की बात है। तो इसमें एक संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया था, जो आप लोग 31 में देखते थे ना, अनुच्छेद 31 में मौलिक अधिकार, उसे हटा दिया गया था और कानूनी अधिकार बना दिया गया आप संपत्ति के अधिकार को, तीन आर्टिकल 300 ए में रख दिया गया है।
300 का या ए, ठीक है। और वैसे आपको मालूम होना, होना होगा कि पहले आपके 7 मौलिक अधिकार हुआ करते थे, अब 6 बचे हुए हैं। इसमें एक प्रॉब्लम ये थी कि मान लीजिए कि कहीं से आप देखिए कि कहीं सरकारी काम योजना चलनी है, मान लीजिए कि ट्रेन की पटरी कहीं से गुजरनी है, ट्रेन रोड गुजरना है, या पर आप सोचिए कि कहीं से हाईवे निकलना है, तो आपका जब तक संपत्ति का मौलिक अधिकार हुआ करता था तो आपकी जमीन लेने में सरकार को बड़ी प्रॉब्लम हुआ करती थी। लोग आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट चले जाते थे, न्यायालय में चले जाते थे, और इसीलिए आप देखिए कि अब कानूनी अधिकार बना दिया गया। अगर आप लोग संपत्ति नहीं देते हैं तो आपसे वो संपत्ति ले ली जाएगी, लेकिन कानून के हिसाब से आपको उसका मुआवजा जरूर दिया जाएगा। और आप देखिए चवालीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा बहुत कुछ बदलाव किए गए थे। एक तो आपने देखा होगा कि इंदिरा गांधी के समय जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उसे आपकी लोकसभा और जो विधानसभा इसका कार्यकाल 6 वर्ष कर दिया गया था, जो आपका चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा वापस करके 5 वर्ष कर दिया गया था। तो इन सभी संशोधनों के बारे में भी याद रखा करिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने दूसरा, भारत में दलविहीन प्रजातंत्र किसने प्रस्तावित किया था? भारत में दलविहीन प्रजातंत्र किसने प्रस्तावित किया था? S A Dange, Ram Manohar Lohia, Mahatma Gandhi, Jayaprakash Narayan. तो आप सभी जानते होंगे कि जयप्रकाश नारायण। और आपने देखा होगा कि इंदिरा गांधी के समय जेपी आंदोलन भी चला हुआ था, और उसके बाद आप देखिए कांग्रेस को बहुत बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा था। अगर हम लोग जयप्रकाश नारायण के बारे में बात करें तो 11 अक्टूबर 1902 में इसका इनका जन्म हुआ था। 8 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्यासी में इनकी डेथ हो गई थी। तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तीसरा, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि भारत की प्रथम महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थी? भारत की प्रथम महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थी? R M Nikam, S K Bedi, B S Ramadevi, G D Das. बताइए इनमें से क्या लगाओगे? तो इसमें याद रखिए बी एस रमा देवी। और आप लोग चुनाव आयोग के बारे में पढ़ते रहते होंगे, जो आपके लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव होते हैं ना, ये आपका भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा कराए जाते हैं। और जो आपके राज्यों में स्थानीय चुनाव होते हैं वो आपके राज्य में, हर राज्य में आप देखते होंगे कि उनका चुनाव आयोग होता है, वही करवाता है। और चुनाव आयोग के बारे में बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना की गई थी। और आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक आप देखेंगे चुनाव आयोग से संबंधित है। आर्टिकल 324 में आप देखेंगे चुनाव आयोग की व्यवस्था की गई है और इसमें शक्तियाँ, कार्य, कार्यकाल, पात्रता, ये 324 से लेकर उनतीस तक आप लोग देखेंगे इसी से संबंधित है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों को निर्धारित करता है?
नियंत्रक महालेखा परीक्षक, बताइए इसमें अनुच्छेद 146, 147, 148, 149। तो आप सभी को मालूम होगा इसमें तो क्या अड़तालीस, एक सौ उनचास। अगर हम लोग इसके बारे में बात करें किसके, भारत के नियंत्रक महालेखक लेखा परीक्षक के बारे में, तो इसका बहुत पुराना इतिहास रहा है। आप देखिए कि भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने इसके बारे में एक बड़ा अच्छा कथन कहा था कि भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक संभवतः भारत के संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी है। वह ऐसा व्यक्ति है जो यह देखता है कि संसद द्वारा अनुमन्य खर्चों की सीमा से अधिक धन खर्च ना हो पा, हो पाए और या संसद द्वारा विनियोग अधिनियम में निर्धारित मदों पर ही धन खर्च किया जाए। तो इस कोट को भी आप लोग आंसर राइटिंग में उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। इसके इतिहास की बात करें तो आप देखेंगे महालेखा का महालेखाकार कार्यालय वर्ष अठारह सौ अंठावन में स्थापित किया गया था अंग्रेजों के समय। फिर आप देखेंगे 1860 में सर एडवर्ड ड्रा-, ड्रमंड को पहले ऑडिटर जनरल के रूप में नियुक्ति मिली हुई थी। फिर 1866 में जाइए, इस पद का नाम बदलकर नियंत्रक महालेखा परीक्षक कर दिया गया था। 1884 में से भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के रूप में नामित किया गया था। फिर आप देखिए भारत सरकार अधिनियम 1919 को पढ़िए, इसके तहत आप देखेंगे महालेखा परीक्षक को सरकारी नियंत्रण से मुक्त कर दिया गया था क्योंकि इस पद को वैधानिक दर्जा दिया गया था। फिर आप, आप देखिए भारत सरकार अधिनियम 1935 को, और इसमें आप देखेंगे संघीय ढांचे में प्रांतीय लेखा परीक्षकों के लिए प्रावधान करके महालेखा परीक्षक के पदों को और शक्ति दी गई थी। फिर आप आइए 1936 में, इसमें लेखा और लेखा परीक्षक आदेश ने महालेखा परीक्षक के उत्तरदायित्वों और लेखा परीक्षक कार्यों का प्रावधान किया हुआ था। फिर आप लोग 1947 में आइए और 1947 तक एक, एक तरह से अपरिवर्तित, माफ करिए, अपरिवर्तित रहता है। फिर आप देखिए उन्नीस सौ अंठावन में सीएजी के क्षेत्राधिकार में जम्मू कश्मीर को भी शामिल कर लिया गया था। 1971 में केंद्र सरकार ने नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्य शक्तियों और सेवा की अधिनियम 1971 लागू किया था। फिर आप देखेंगे 1976 में सीएजी को लेखांकन के कार्यों से मुक्त कर दिया गया था। तो ये सब कहानी है आपकी। और अनुच्छेद आप लोग 148 हो, एक सौ उनचास हो, 150 हो, 151 हो, ये सभी आपके सीएजी से, सीएजी से संबंधित है, यानी कि नियंत्रक और महालेखा परीक्षक से संबंधित। अगर आप लोग अड़-, अड़तालीस अनुच्छेद 148 पढ़ेंगे तो सीएजी की नियुक्ति शपथ और सेवा शर्तों से संबंधित है। अनुच्छेद अगर एक सौ उनचास आप लोग पढ़ें तो भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों और शक्तियों की बात की गई है। अनुच्छेद 150 में आप देखते हैं कि संघ और राज्यों की को खातों का विवरण राष्ट्रपति के अनुसार सीएजी की सलाह पर रखना होगा। अनुच्छेद 151 कहता है कि संघ के खातों से संबंधित सीएजी की रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी जाएगी, जो संसद के प्रत्येक सदन के पटल पर रखी जाएगी। तो यही कहानी है, आप लोग याद रखा करिएगा इसके बारे में। इससे भी कई क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पांच, पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्रदान करने की अनुशंसा करने वाली समिति का नाम बताना है आपको। बताइए, अशोक मेहता समिति, के संथानम समिति, एल एम सिंघवी समिति या जी बी के राव समिति। पांच में क्या लगाओगे? तो याद रखिए एल एम सिंघवी समिति। और पंचायती पंचायती राज की अगर हम बात करें, तिहत्तरवां संविधान संशोधन सुने हो या नहीं सुने हो? वैसे तो आप देखिए कि पंचायत सिस्टम बहुत पुराना रहा है, अंग्रेजों के समय भी आप देखेंगे ये व्यवस्था हुआ करती थी, लेकिन भारत के प्राचीन काल से ही पंचायत व्यवस्था रही है, अस्तित्व में रही है। आधुनिक भारत में अगर आप देखें तो प्रथम बार हमारे जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे, यानी कि पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान की नागौर जिले के बगधरी गांव में दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था की गई थी। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा आंध्र प्रदेश में। और आप अगर तिहत्तरवें संविधान संशोधन के हिसाब से कहें तो आप देखिए इसमें मध्य प्रदेश ने सबसे पहले इसे अपनाया हुआ था। और एक बात और याद रखिएगा, अनुच्छेद चालीस को आप लोग जरूर याद रखिएगा, कई बार इससे क्वेश्चन आ चुका है। अनुच्छेद चालीस राज्यों को पंचायतों के गठन का निर्देश देता है। और याद रखिए अगर हमारे गांधी जी कुछ समय तक और जिंदा रहते तो आप सोचिए कि उस, उसी समय पंचायती जो भी व्यवस्थाएं हैं इन्हें संविधान में दर्जा मिल चुका होता, जो आगे चल के आप देखते हैं कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में दर्जा मिलता है। पंचायती राज संबंध से संबंधित कुछ समितियां भी हैं, इन्हें भी याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है आपका, स्टेट पीसीएस हो, सिविल सर्विस हो, इनमें भी आता रहता है। तो बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ पचपन छप्पन में, छप्पन संतावन में आई हुई थी। अशोक मेहता समिति ये उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में आई थी। जीबी के राव समिति ये उन्नीस सौ पचासी में आई थी। डॉक्टर एल एम सिंघवी समिति ये उन्नीस सौ छियासी में आई हुई थी। तो इन सब के बारे में भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छठवां, कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम का संबंध किस खेल से है? वॉलीबॉल, क्रिकेट, एथलेटिक्स या हॉकी? बताइए इसके बारे में, क्या लगाओगे इसमें? छठवें में क्या करोगे? क्रिकेट से संबंधित है। किससे? क्रिकेट से संबंधित है। रूप सिंह स्टेडियम आप लोगों ने देखा होगा, ग्वालियर में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सात, ये कह रहा है कि मध्य प्रदेश राज्य घुड़सवारी अकादमी की स्थापना कब हुई थी? मध्य प्रदेश राज्य घुड़सवारी अकादमी, ए ऑप्शन आपसे कह रहा है कि दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार बारह, दो हज़ार नौ, दो हज़ार सात। बताइए कुछ इसके बारे में।
कहाँ की गई थी और कब की गई थी, और इसके बारे में एक याद रखिएगा, कब की गई थी? 2007 में। 2007 में भोपाल में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। 2007 में कहाँ? भोपाल में। और भोपाल आप सभी जानते हैं मध्य प्रदेश की राजधानी है। अब आप लोग कहेंगे कि मध्य प्रदेश के बारे में भी कुछ बता दीजिए, तो आप सभी को मालूम होगा कि 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। किसे? मध्य प्रदेश को। और आप देखिए कि जब तक छत्तीसगढ़ का हिस्सा था मध्य प्रदेश, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राज्य हुआ करता था। अब आप देखते हैं कि छत्तीसगढ़ अलग कर दिया गया था, तो अब आपका राजस्थान आता है, दूसरे नंबर पर आपका मध्य प्रदेश है। और आप देखेंगे तो यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में आपको 11 सीटें देखने को मिलेगी, लोकसभा में आपको 29 सीटें देखने को मिलेगी। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 8, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित खेल पुरस्कार कौन सा है? निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित खेल पुरस्कार कौन सा है? लक्ष्मण पुरस्कार, गंधर्व पुरस्कार, एकलव्य पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार। 8 में क्या लगाओगे? तो याद रखिए एकलव्य पुरस्कार, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। एकलव्य पुरस्कार की बात करें तो याद रखिए उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी, इसकी शुरुआत की गई थी और यह पुरस्कार मध्य प्रदेश के राज्य के जो मूल निवासी खिलाड़ी होते हैं ना, उन्हें दिया जाता है, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, एक कह रहा है कि निम्नलिखित में से 2018 में मध्य प्रदेश राज्य के विक्रम पुरस्कार से सम्मानित खिलाड़ियों में से कौन सा खिलाड़ी दिव्यांग श्रेणी से आता है? सोनू गोलकर, भीम सोनकर, पूज बस्ताकर या वस्ताकर या फिर आपकी हर्षिता तोमर। बताइए, इसमें भी बता दीजिए आप लोग। 9 में क्या लगाओगे? तो याद रखिए सोनू गोलकर, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। विक्रम पुरस्कार, अगर विक्रम पुरस्कार या विक्रम अवार्ड के बारे में अगर हम बात की जाए तो याद रखिए इसकी शुरुआत 1990 में हुई थी। कब हुई थी? 1990 में हुई थी। और जो प्रतिष्ठित जो भी खे, खेल से जुड़े हुए खिलाड़ी होते हैं ना, उन्हें दिया जाता है, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर भी याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं हम लोग।
अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने? अगला क्वेश्चन है हमारे सामने दस। ये कह रहा है कि मुस्कान किरार का संबंध किस खेल से है? नौकायन, पाल नौकायन या तीरंदाजी, एथलेटिक्स। तो इसमें आप लोग लगाएंगे दस में क्या लगाओगे? सी ऑप्शन तीरंदाजी से संबंधित है इनका संबंध। सी ऑप्शन दस में बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने ग्यारह। सतपुड़ा सतपुड़ा श्रेणी में स्थित श्रेणियों में से सतपुड़ा क्षेत्र में स्थित श्रेणियों में से में से पश्चिम से पूर्व की ओर उनकी स्थिति को दर्शाने वाला निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? ए कह रहा है बड़वानी की पहाड़ियाँ, महादेव श्रेणी और मेकल श्रेणी। बी कह रहा है महादेव पहाड़ियाँ, बड़वानी की पहाड़ियाँ, मेकल श्रेणी। और सी कह रहा है महादेव श्रेणी, मेकल श्रेणी, बड़वानी की पहाड़ियाँ। और डी कह रहा है मेकल श्रेणी, महादेव श्रेणी और बड़वानी की पहाड़ियाँ। तो इसमें याद रखिए ग्यारह में आप लोग क्या लगाओगे? ए ऑप्शन, बड़वानी की पहाड़ियाँ, फिर महादेव की श्रेणी और मेकल श्रेणी आपको देखने को मिलेगी इस तरह से। ठीक है, क्या लगाओ दोगे बताइए, कुछ लगाओगे या नहीं लगाओगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा ग्यारह में। ग्यारह में क्या रहेगा? A option. चलिए अगले बारह क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला बारह क्या कह रहा है? बारह कह रहा है आपसे किस नदी घाटी की गहरी खंडी खंड भूमि के लिए विख्यात है? नर्मदा, सोन, चंबल, ताप्ती। तो आप सभी जानते हैं कि चंबल, चंबल के बीहड़ भी आप लोगों ने सुने होंगे और आप सभी जानते हैं कि काफ़ी यहाँ डाकुओं डकैत भी देखने को मिलेंगे। चंबल समझ क्या डकैतों के लिए एक तरह से काफ़ी शरणार्थी मानी जाती है, एक तरह से अच्छी जगह मानी जाती है। और यमुना नदी की सहायक नदी है ये, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये जनपाव पहाड़ी आप लोगों ने सुना है, ये यहाँ से मऊ से निकलती है विंध्याचल पर्वतमाला से, समझ रहे हैं, और ये यमुना नदी में मिल जाती है। तो ये आप लोग एक नॉर्मल जानकारी याद रख सकते हैं। इनसे क्या रहता है कि कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है आपका, क्या कर लेता है, पूछ लेता है कई बार, और मुझे लगता है कि आपको मालूम भी होना चाहिए इस तरह के क्वेश्चंस, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, कि ऐसा ही हाल है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में आपको ये, ये देखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तेरह। एक कह रहा है इंदौर से जयपुर को जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग का संशोधित नंबर क्या है? इंदौर से इंदौर से जयपुर को जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग का संशोधित नंबर क्या है? बावन, सैंतालीस, जीरो तीन, छियालीस। तो याद रखिए इसमें आप लोग क्या लगाएंगे?
इसमें लगाओगे आप लोग बावन, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने चौदह, एक कह रहा है निम्नलिखित में से परमार राजवंश के इतिहास पर प्रकाश डालने वाला स्रोत कौन सा है? पदमगुप्त का नवशाक्त चरित, मेरुतुंगी की प्रबंध चिंतामणि, उदयपुर प्रशस्ति या उपयुक्त में सभी। चौदह में क्या लगाओगे? तो याद रखिए चौदह में आप लोग डी लगाओगे। चौदह में क्या लगाओगे? डी लगाओगे। परमार राजवंश, अगर इसके बारे में हम लोग बात करें तो ये मध्यकालीन में क्षेत्र में आप लोग एक अग्निवंशी क्षत्रिय राज राजवंश हुआ करता था और ये आप लोग याद रख सकते हैं। धार, मालवा, उज्जैनी इन क्षेत्रों में इनका काफ़ी आप कहिए कि शासन रहा है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आप लोग। अगला क्वेश्चन है पंद्रह, चित्तौड़ के त्रिभुवन नारायण मंदिर को किसने बनवाया था? राणा प्रताप ने, राजा धंग ने, परमार राजा भोज ने, पृथ्वीराज चौहान ने। पंद्रह में क्या लगाओगे? पंद्रह में आप लोग परमार राजा भोज के लगाओगे। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, पंद्रह में सी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सोलह, मध्य प्रदेश का कौन सा हवाई अड्डा क्रियाशील नहीं है? खजुराहो, पन्ना, जबलपुर और ग्वालियर। इसमें कौन सा होगा? सोलह में, सोलह में आप लोग देखें तो आपका होगा क्या? बी ऑप्शन, पन्ना नहीं है। बाकी आप लोग देखेंगे क्रियाशील हैं, चालू है एक तरह से, तो सोलह में बी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सत्रह, ये कह रहा है कि मध्य प्रदेश की पिछली विधानसभा 2014 से लेकर 18 के अध्यक्ष कौन थे? पंडित कुंजीलाल दुबे, या श्री ईश्वरदास रोहानी, डॉक्टर सीताशरण शर्मा, राजेंद्र सिंह। तो याद रखिए इसमें आप लोग क्या लगाओगे? डॉक्टर सीताशरण शर्मा, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अठारह, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश का राज्यपाल नहीं रहा है? निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश का राज्यपाल नहीं रहा है? डॉक्टर बलराम जाखड़, या फिर आप देखिए श्री रामेश्वर ठाकुर, डॉक्टर भाई महावीर, या फिर न्यायमूर्ति अंशुमान सिंह। अठारह में क्या करोगे? तो याद रखिए न्यायमूर्ति अंशुमान सिंह नहीं रहे हैं, बाकी आप देखेंगे सभी मध्य प्रदेश के राज्यपाल रहे हैं। आप लोग बताइए जिस समय आप लोग इसे देख रहे हैं उस समय कौन है मध्य प्रदेश का राज्यपाल? तो इसमें आप लोग डी लगाओगे। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, मध्य प्रदेश से किस राज्य की सीमा नहीं छूती है? राजस्थान, गुजरात, झारखंड, महाराष्ट्र। तो आप सभी जानते होंगे कि झारखंड से नहीं छूती है। उत्तर प्रदेश, इस तरह से आप देखिए ये मध्य प्रदेश है आपका, यहाँ आपको उत्तर प्रदेश देखने को मिलेगा, राजस्थान, गुजरात, नीचे महाराष्ट्र, यहाँ छत्तीसगढ़, पांच राज्यों से लगती है। और मध्य प्रदेश को आप लोग हृदय प्रदेश, आप लोग एक तरह से सोया प्रदेश, आप देखिए कि इसे नदियों का मायका या टाइगर प्रदेश, इन सभी नामों से आप लोग इसे जानते भी हैं। तो इसमें क्या लगाओगे? C option. अगला क्वेश्चन हमारे सामने बीस, मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग में निम्न में से कौन सा आयुक्त नहीं रहा है? Shri Gopal Sharan Shukla, Shri R Parashuram, doctor Ajit Raj Raizada और श्री अवनी वैश्य। तो याद रखिए इसमें श्री अवनी वैश्य नहीं रहे, बीस में आपका डी होगा। और जो राज्य निर्वाचन आयोग होता है ना मध्य प्रदेश का, ये आपके देखिए सरपंच हो, प्रधान जैसे आप लोग कह देते हैं, या फिर जनपद पंचायत, जिला पंचायत या नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत, इन सभी चुनाव करवाने की व्यवस्था करता है, ठीक है। और जो विधानसभा और आपके राज्यसभा, लोकसभा या फिर आप देखिए विधान परिषद या राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के होते हैं, ये जो भारत निर्वाचन आयोग आप लोग सुनते हैं ना आर्टिकल 324 के तहत, उसका काम होता है ये काम, ठीक है। तो 20 में आप लोग डी लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 21, कंप्यूटर के क्षेत्र में वायरस का मतलब क्या है? आप देखते होंगे कि आप लोग एंटीवायरस वायरस से बचने के लिए एंटीवायरस डलवाते हैं। Very intelligent result until source, या भी कह रहा है vital vital information resource under siege, viral important record user search, या very interchange resource under search. 21 में क्या करोगे? 21 में याद रखिए बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। 21 में B, Y vital information resource under siege. और आप देखते होंगे कि आपको इसके प्रति जागरूक भी करती रहती हैं सरकारें, आप लोग एंटीवायरस भी डलवा लेते हैं वायरस के हमले से बचाने के लिए अपने कंप्यूटर या सिस्टम को। तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन बिल्कुल सही करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 22, एक कह रहा है जो अनधिकृत पहुंच प्राप्त करता है, महत्वपूर्ण डाटा को नष्ट करता है, वैध उपयोगकर्ताओं की सेवा को अस्वीकार करता है या उनके लक्ष्यों के लिए समस्याएं पैदा करता है, क्या कहलाता है? White hat hacker, cracker, programmer या डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर। तो याद रखिए क्रैकर कहते हैं इसे, क्या कहते हैं? क्रैकर करते हैं। ये भी आपका कंप्यूटर में एक तरह से नुकसान पहुंचाता है बिना आपकी इजाज़त के, घुसपैठ करता है एक तरह से, इसे आतंकी ही समझिए आप लोग। अगला क्वेश्चन हमारे सामने 23, पहला साइबर लॉ जो भारत में ई कॉमर्स के लिए कानूनी ढांचा ढांचा प्रदान करता है कौन सा है? सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम उन्नीस सौ अंठानवे, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे। तेईस में क्या लगाओगे? सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम सन 2000, तेईस में आप लोग बी। चलिए आगे चलते हैं हम लोग 24 की तरफ। 24 क्वेश्चंस क्या पूछ रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा एक साइबर अपराध नहीं है? साइबर अपराध नहीं है, phishing, cyber stalking, identity theft या ऑनलाइन चैटिंग। तो आप देखिए कि ऑनलाइन चैटिंग कोई साइबर अपराध नहीं है, बाकी आप देखेंगे सभी है आपके, तो इसमें 24 में आप लोग डी लगाएंगे।
ईमेल पता मार्क डॉट इस तरह से आप देखिए का डोमेन नाम क्या है इसमें, इसमें आपका पूछ रहा है डोमेन नेम। आप लोग सुनते भी रहते होंगे डोमेन खरीदिए, आप लोग वेबसाइट अगर बनाते हैं तब आपने देखा होगा। Mark dot S T toll या डॉट एस टी टूल या फिर I T desk dot in info या फिर डॉट इन्फो। तो याद रखिए इसमें I T desk dot info होगा, ठीक है, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। 25 में क्या लगाओगे? सी लगाओगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 26। ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की नियुक्ति के लिए सिफारिश करने वाली समिति कौन स, का कौन सदस्य नहीं है। फिर से सुन लीजिए एक बार। इनका कहना है आपसे कि राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की जब नियुक्ति की जाती है तो एक समिति की सिफारिश पर की जाती है, उसमें कौन सदस्य नहीं होता है उस समिति में? प्रधानमंत्री, लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा में विपक्ष का नेता, राज्यसभा का सभापति। बताइए। तो याद रखिए राज्यसभा का सभापति नहीं होता है। बाकी आप देखेंगे प्रधानमंत्री हो या लोक लोकसभा का अध्यक्ष हो, लोकसभा में विपक्ष का नेता हो, ये सभी आपके शामिल रहते हैं। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग और इस तरह के जो भी आपके राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं, इनके बारे में ज़रूर आप लोग पढ़ते रहा करिएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है इनसे भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आ जाते हैं। अगर हम लोग नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की बात करें इंडिया की, तो ये 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। कहाँ? नई दिल्ली में। ये भी आप लोग याद रखिएगा और याद रखना भी चाहिए। और अब देखेंगे आप लोग मानव अधिकारों की रक्षा करना एक तरह से इसका काम भी रहता है, समझ रहे हैं आप? सभी जानते हैं कि आपको मौलिक अधिकार मिले हुए हैं। संविधान के भाग 3 को आप लोग पढ़ते होंगे। अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आर्टिकल 32 के तहत। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है पूछ रहा है। 3 कथन तो सही होंगे, एक गलत होगा, तो आपको गलत चुनना है। अध्यक्ष 5 वर्ष की अवधि तक पद धारित करता है, या बी कह रहा है आयोग के सदस्य 5 वर्ष की अवधि तक पद धारित करते हैं, सी कह रहा है सदस्य 5 वर्षों की दूसरी अवधि के, के पुनर्नियुक्ति के हेतु पात्र नहीं होते हैं, और डी कह रहा है अध्यक्ष या सदस्य भारत सरकार या किसी राज्य की सरकार के अधीन आगे और नियुक्ति के लिए आपात होते हैं। बताइए इनमें 27 में क्या लगाओगे आप लोग?
सत्ताईस में एक तो आप लोगों को याद रखना चाहिए, आप सभी जानते हैं कि पहले ऐसा हुआ करता था, लेकिन आप सभी को मालूम होगा कि अब आपका इसमें संशोधन कर दिया गया है। और इसमें संशोधन करके अब आप देखिए कि पाँच साल की जगह तीन साल कर दिया गया है। क्या पाँच साल की जगह अब तीन साल कर दिया गया है। और इसीलिए आप देखिए कि इस पर काफ़ी विवाद भी बना रहता है। और आप देखेंगे कि आपका क्या रहता है, इससे क्वेश्चंस भी पूछे जाते रहे हैं, पूछे जाते हैं या नहीं पूछे जाते हैं, तो ये आप लोग ज़रूर याद रख सकते हैं। और इसमें एक तो अध्यक्ष रहता है, चार तो आप देखेंगे सदस्य आपको देखने को मिल जाएंगे। भारत का मुख्य न्यायाधीश या सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश रहा हो वो अध्यक्ष बन सकता है। और इसमें नियुक्ति इसके सदस्यों की और अध्यक्ष की नियुक्ति जो की जाती है ना एक समिति के द्वारा, जिसमें आप देखिए प्रधानमंत्री सह प्रधानमंत्री भी होते हैं, लोकसभा अध्यक्ष होते हैं, राज्यसभा का उपसभापति होता है, संसद के दोनों सदनों के मुख्य विपक्षी नेता होते हैं, हमारे गृह केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं। यही समिति सिफारिश करती है। और याद रखिए इसके का, इनके अध्यक्ष और सदस्यों के कार्यकाल की बात करें तो तीन वर्ष या सत्तर वर्ष जो भी पहले हो तब धारण किए होते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इसमें ए भी सही माना गया था। और आप देखिए कि अंतिम जो आपकी mppsc की जो उत्तर आंसर की आई हुई थी बी भी माना गया था, और आप देखिए सी भी माना गया था। तो इसमें आप लोग तीनों एक तरह से ऑप्शन माने गए थे, तो आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस, ये कह रहा है कि राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा या भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा। तो इसमें क्या लगाओगे, किसमें, अट्ठाईस में क्या करोगे, तो याद रखिए इसमें राज्यपाल द्वारा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है उनतीस, मानवाधिकार न्यायालयों में मामलों के संचालन के प्रयोजनार्थ राज्य सरकार एक अधिवक्ता को विशिष्ट लोक अभियोजक के रूप में विनिर्दिष्ट कर सकती है जो कम से कम वर्षों तक प्रैक्टिस में रहा हो, पाँच छः दस सात। तो याद रखिए सात साल रखा गया है। डी ऑप्शन उनतीस में आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तीस, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन के अंतर्गत सभी दंडनीय अपराध संज्ञेय तथा संक्षेपता विचारणीय, संज्ञेय तथा असमनीय या असंज्ञेय तथा जमानतीय, असंज्ञेय समनीय। तो इसमें क्या लगाओगे तीस में, तीस में भी आप लोग याद रखिए जो आपकी अंतिम आंसर की आई हुई थी ना, इसमें ए ऑप्शन को भी सही माना गया था और आपका बी को भी सही माना गया था। अगर आप लोगों ने ए भी लगाया होगा तब भी आपका आंसर ठीक रहा था और बी लगाया होगा तब भी आंसर ठीक रहा था। और इसीलिए तो कहते हैं देखिए mppsc काफ़ी क्वेश्चंस आपके गलत देता है, और वहीं आप लोग सिविल सर्विस को उठा के देख लीजिए, मुश्किल से एक क्वेश्चंस गलत हो जाए बहुत बड़ी बात होती है, समझ रहे हैं। और आप देखिए कि जब तक सिलेबस नहीं बदला हुआ था दो हज़ार बीस के पहले आपके इन एक्टों से बहुत क्वेश्चंस आते थे, कभी-कभी तो आप देखिए बीस से बीस से इक्कीस बाईस क्वेश्चंस भी आ जाते थे। तो इसमें आप लोगों के दोनों होंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकतीस, निम्नलिखित निम्न में से कौन सा उपग्रह शैक्षणिक संस्थान उपग्रह है? कार कार्टोसेट टू बी, कल्पना एक, इनसेट टू ई या सत्यभामा सेट? बताइए। तो याद रखिए इसमें सत्यभामा सेट होगा आपका। डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला है बत्तीस, कौन सा प्रदूषक नॉक नी सिंड्रोम के लिए उत्तरदायी है? फ्लोराइड, मरकरी यानी कि पारा, आर्सेनिक, कैडमियम। बत्तीस में क्या करोगे? तो याद रखिए फ्लोराइड होगा इसमें। बत्तीस में क्या लगाओगे? ए ऑप्शन। बत्तीस में ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तैंतीस, एक ही पौधे के एक पुष्प के परागकोश से परागकण का उसी पौधे के दूसरे पुष्प की का वर्तिकाग्र में स्थानांतरण कहलाता है। स्वयं युग्मन या संज, संजात पुष्पी परागण, परपरागण, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए तैंतीस में आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे, सजात पुष्पी परागण। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौंतीस, ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग कंप्यूटर भाषा है? कोबोल, पास्कल, बेसिक, उपयुक्त में से सभी। तो याद रखिए इसमें आप लोग क्या लगाएंगे चौंतीस में? डी ऑप्शन, तीनों सही होंगे आपके। इसमें क्या लगाएंगे? डी ऑप्शन, कोबोल भी होगी, आप देखिए पास्कल भी होगी, बेसिक भी होगी। कंप्यूटर साइंस में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। अगला क्वेश्चन है पैंतीस, मनुष्य की मुख गुहा में निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रारंभ होता है? प्रोटीन का, वसा का, कार्बोहाइड्रेट का, उपयुक्त में से कोई नहीं है। तो पैंतीस में क्या करोगे? पैंतीस में आप लोग कार्बोहाइड्रेट लगाएंगे, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। कार्बोहाइड्रेट आप देखेंगे तो मनुष्य के मुख गुहा से ही इसका पाचन प्रारंभ हो जाता है। अगला क्वेश्चन है छत्तीस, संयुक्त राष्ट्र के संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? Ban Ki moon, Antonio Guterres, Kofi Annan और कुर्ट वाल्डहीम। संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, यूएन। और इससे देखिए आप लोग क्वेश्चंस भी कई बार आते रहे। और एक बात पहले भी बोल चुका हूँ, जो भी आपके राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संगठन है इन पर आप लोग विस्तार से आप लोग पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते रहते हैं। तो इसमें क्या लगाओगे आप लोग? किसमें? छत्तीस में। छत्तीस में एन अंतोनियो गुटरेस होंगे, बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगर हम लोग यूएन के बारे में बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? न्यूयॉर्क यूएसए में। ठीक है, और आपके देखिए इस तरह के संगठनों को कवर भी किया हुआ है, तो महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से जो प्ले लिस्ट सूची बनी हुई है उसमें आपको मिल जाएंगे। अगर कोई छूटा हो तो आप लोग बताइए, उस पर भी हम लोग विस्तार से बात कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है सैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार 1922 में मध्य प्रदेश में जन्मा किंतु 1950 के बाद फ्रांस में रहकर कार्य किया और 2016 में नई दिल्ली में उसका देहावसान हो गया, यानी कि डेथ हो गई। Syed Haider Raza, M M F Husain, Raja Rao, N S Bendre. तो याद रखिए सैंतीस में आप लोग क्या करोगे, कुछ करोगे या नहीं? तो सैंतीस में आप लोग ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, सैयद हैदर रजा होंगे। ठीक है, सैंतीस में ए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तीस। ये कह रहा है कि मानव सभ्यता के विकास की कहानी दर्शाने वाला देश का सबसे बड़ा संग्रहालय इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय कहाँ देखने को मिलेगा? भोपाल में, नई दिल्ली में, मुंबई में, अहमदाबाद में। तो ये तो आप सभी को मालूम होगा। अड़तीस में क्या लगा दोगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, भोपाल में आपको देखने को मिलेगा इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय। और देखिए आप लोग भारत भ्रमण के नाम से एक प्ले लिस्ट सूची बनी हुई है, इसका मैंने भ्रमण भी किया हुआ है, गया हुआ था, तो आप लोग उसमें इसे देख भी सकते हैं। अगला क्वेश्चन है उनतालीस, फुटबॉल विश्व कप 2018 के फाइनल मैच में क्रोएशिया की राष्ट्र प्रमुख अपनी टीम की हौसला अफजाई के लिए स्टेडियम में मौजूद रही हैं, उनका नाम था Kolinda Grabar Kitarovic, Jacinda Ardern, Theresa May, Joyce Banda. कौन थी ये? तो याद रखिए ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, कोलिंदा गर्वर कितारोविच, यानी कि उनतालीस में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चालीस, ए कह रहा है कि उच्चतम उच्चतम न्यायालय के किस मामले के निर्णय के कारण संविधान के अनुच्छेद 21 के कार्यक्षेत्र का विस्तार कर शिक्षा के अधिकार को उसमें शामिल किया गया था? उन्नीकृष्णन बनाम आंध्र प्रदेश, गोविंद बनाम मध्य प्रदेश, या परमानंद कटारा बनाम भारत संघ, चमेली सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य। तो इसमें याद रखिए चालीस में आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। और याद रखिए छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था ना, उसी के अंतर्गत आप देखिए कि 21 का में आपका आपका एक तरह से शिक्षा के अधिकार को भी जोड़ दिया गया मौलिक अधिकार में। तो मैं तो कहता हूँ कि शिक्षा स्वास्थ्य कम से कम ये तो हम आपके देश में सभी के पास सभी को मिलना चाहिए। ऋग्वैदिक पणि किस वर्ग के नागरिक थे? पुरोहित थे, लोहार थे या स्वर्णकार थे, व्यापारी थे? तो याद रखिए व्यापारी हुआ करते थे, ठीक है। ऋग्वेद काल में आप लोगों ने इतिहास पढ़ा होगा, उसी की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है बयालीस, चंडप्रद्योत किस प्राचीन गणराज्य के राजा थे? काशी के, अंग के, अवंती के, वज्जिनी के।
तो ये तो आपको मालूम होगा कि बयालीस में अवंती और उज्जैन आजकल आप लोग जिस नाम को सुनते हैं ना, ये पहले अवंती के नाम से भी होता था। और आप देखिए यहाँ महाकालेश्वर मंदिर भी आपको देखने को मिलेगा। उज्जैन आपका क्षिप्रा नदी के किनारे है। तो इस तरह इन्हें क्वेश्चंस को भी याद रखा करिएगा। अगला क्वेश्चन है तैंतालीस, निम्नलिखित में से तारीख फिरोज शाही के रचनाकार कौन है? शम्स सिराज, अफीफ, जियाउद्दीन बरनी, ख्वाजा अब्दुल समद ईसामी या सिराजुद्दीन अली यजदी। तो कौन होंगे इसमें? तो याद रखिए इसमें आपके होंगे ए ऑप्शन भी इसमें सही किया गया था और जियाउद्दीन बरनी भी। तो जो आपकी अंतिम कुंजी आई हुई थी, आंसर की आई हुई थी, इसमें तैंतालीस में ए और बी दोनों को सही रखा गया था। यानी कि कहने का मतलब है कि अगर आप लोगों ने ए आंसर भी लगाया हुआ तब भी वो आपको आंसर क्वेश्चंस का जो भी नंबर रहेंगे वो मिलेंगे, और बी लगाया होगा तब भी मिलेंगे। और चवालीस आप देखिए कि जो क्वेश्चंस था इसे हटा दिया गया था, डिलीट कर दिया गया था, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंतालीस, ये कह रहा है कि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ उनसठ, अठारह सौ बासठ में। तो ये याद रखिए अठारह सौ छप्पन में हुआ था। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। हिंदू विवाह, आप समझ रहे हैं कि एक तरह से हिंदू में किस तरह का विवाह होना चाहिए, उसी की बात हो रही है। अब तो आप देख रहे हैं कि इक्कीस साल लड़कियों की एज बढ़ाने की बात की जा रही है, पहले जो अठारह थी। मुझे लगता है कि इस तरह के कानून लाने की बजाय अगर समाज में जागरूकता फैलाई जाए और आप देखिए बच्चे बच्ची जो भी बेटियां हैं उन्हें पढ़ाया जाए, तो मुझे लगता है वो पढ़ लिख कर काफ़ी काफ़ी सक्सेस हो सकते हैं इस क्षेत्र में। समझ रहे हैं, ज़बरदस्ती कोई कानून लाकर मुझे नहीं लगता है कि उसमें सफलता हासिल की जा सकती है। अगला है छियालीस, हिमालय के किस भाग पर करेवा भू आकृति पाई जाती है? उत्तर पूर्वी हिमालय, पूर्वी हिमालय, हिमाचल उत्तराखंड हिमालय, कश्मीर हिमालय। तो ये अब आप सभी को मालूम होगा कि इसमें आप लोग लगाएंगे कश्मीर हिमालय, डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सैंतालीस, सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना है, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। इस तरह के क्वेश्चन क्वेश्चंस आपके उत्तर प्रदेश पीसीएस में या बिहार पीसीएस में या आप देखिए यूपीएससी में सिविल सर्विस में आते हैं, समझ रहे हैं। एक खनन क्षेत्र हो गए, खनिज संपदा हो गए, कालाहंडी सोना, जावर तांबा, कोलार बॉक्साइट, मूसा मूसाबनी जस्ता व सीसा। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? सैंतालीस में क्या लगाओगे बताइए कुछ। सैंतालीस में, सैंतालीस में लगाओगे आप लोग देखिए काला हंडी, ये आपको जाना चाहिए कहाँ, बॉक्साइड, जावर, ये आप देखेंगे जस्ता, जावर आपका जस्ता, कोलार आप सभी जानते हैं सोना, मोसावनी ये तांबा। तो इस तरह से आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। क्या लगाओगे सैंतालीस में? सी, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तालीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? सही सम्मिलित नहीं है, तीन तो होंगे, एक नहीं होगा, नहीं होगा वही चुनना है। वन्यजीव अभ्यारण्य राज्य, मुकाम्बिका कर्नाटक, डालमा झारखंड, नैयर छत्तीसगढ़, कोटीगांव गोवा। तो इसमें याद रखिए नैयर नहीं होगा, ये छत्तीसगढ़ में नहीं है, बाकी आपके तीन बिल्कुल सही हैं। तो क्या लगाओगे अड़तालीस में? सी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनचास, एक कह रहा है निम्नलिखित में से किस जनगणना दशक में लिंग अनुपात में भारत में बस में सबसे कम अधिक गिरावट दर्ज की गई है? लिंग अनुपात की बात हो रही है, यानी कि पुरुषों पर महिलाओं की संख्या की बात हो रही है। एक हज़ार पुरुषों पर कितनी महिलाएं? उन्नीस सौ इकतीस से इकतालीस, उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर, उन्नीस सौ इक्यासी से इक्यानवे, दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह। बताइए। तो इसमें आप लोग याद रखिएगा बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, उन्नीस सौ इकसठ से लेकर इकहत्तर के बीच। और अपने राज्यों के और भारत का लिंग अनुपात आप लोग बताइएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा पचास, स्वर्णिम चतुर्भुज का पूर्वी पश्चिमी गलियारा निम्नलिखित में से किन केंद्रों को जोड़ती है? सिल्वर पोरबंदर, गुवाहाटी अहमदाबाद को, कंडला तिनसुकिया को, ईटानगर और जामनगर को। तो ये आपको मालूम होना चाहिए। इसमें आप लोग क्या लगाओगे? सिल्वर, सिल्वर और पोरबंदर को, यानी कि पचास में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने इक्यावन, औद्योगिक विकास केंद्र बा, बानमोर मध्य प्रदेश के किस जिले में है? बताइए। मुरैना में, भिंड में, शिवपुरी में, गुना में। तो आप सभी जानते हैं कि ये आपका मुरैना में देखने को मिलेगा, यानी कि इक्यावन में क्या लगाओगे आप लोग? ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा बावन, ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि मेक इन इंडिया कार्यक्रम आरंभ किया गया है नवंबर 2012 में, सितंबर 2014 में, जनवरी 2014 में या सितंबर 2016 में। तो आपने देखा होगा कि 25 सितंबर 2014 को मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी और इसका मेन उद्देश्य यही है कि देशव्यापी स्तर पर विनिर्माण क्षेत्र के विकास को बढ़ाया जाए, ठीक है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? इसमें लगाओगे सितंबर 2014, जब आपने देखा होगा कि हमारी नई सरकार का गठन हुआ, यानी कि आप देखिए कि नरेंद्र मोदी साहब प्रधानमंत्री बने, उसके बाद ही यह कार्यक्रम आपका चलाया गया था। तो इसमें बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा बावन में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने तिरपन, ये कह रहा है कि निर्यात उत्कृष्ट शहर में मध्य प्रदेश से कौन से दो शहर शामिल हैं? देवास इंदौर, सागर रतलाम, रीवा सतना, गुना शिवपुरी।
बताइए इसमें क्या करोगे? तो याद रखिए इसमें आपका क्या रहेगा? देवास इंदौर रहेगा। तिरपन में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, तिरपन में ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौवन। एक कह रहा है कि भारत सरकार का कौन सा मंत्रालय भारत की विदेश व्यापार नीति से संबंधित है? भारत सरकार का कौन सा मंत्रालय भारत की विदेश व्यापार नीति से संबंधित है? रक्षा मंत्रालय, विदेश मंत्रालय, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय या फिर गृह मंत्रालय? तो इसमें याद रखिएगा, इसमें वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय होगा। भारत की देखिए विदेश व्यापार नीति की बात हो रही है तो आप देखिए व्यापार, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत आप देखेंगे इसे। तो इसमें क्या लगाओगे चौवन में? चौवन में होगा आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने पचपन, मध्य प्रदेश वित्त निगम का मुख्यालय कहाँ है? मध्य प्रदेश वित्त निगम का मुख्यालय कहाँ है? इंदौर, भोपाल, जबलपुर, उज्जैन। पचपन में क्या करोगे? इंदौर लगाओगे आप लोग। क्या लगाओगे? मध्य प्रदेश वित्त निगम, इसमें आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और आप लोग सुनते भी रहते होंगे, अगर हम लोग मध्य भारत में वित्त निगम की बात करें, देखिए पहले मध्य प्रदेश मध्य भारत का ही हिस्सा हुआ करता था, तो 1955 में राज्य वित्त निगम अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अधीन इसकी स्थापना की गई थी। फिर आप देखेंगे आगे चल के एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को नए मध्य प्रदेश राज्य का गठन हुआ है और इसका कार्यक्षेत्र संपूर्ण मध्य प्रदेश कर दिया गया था और निगम का नाम बदलकर मध्य प्रदेश वित्त निगम रख दिया गया था। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। देखिए इस तरह के वित्त निगम हो जो फिर चाहे आपके मध्य प्रदेश चुनाव आयोग हो, इनसे भी क्वेश्चंस काफ़ी संख्या में आपके आते रहते हैं। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन बिल्कुल सही लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छप्पन, ये कह रहा है कि बोधन दुआ किसका सेनापति था? साहेगढ़ के राजा बख्त वली का, बानपुर के राजा मर्दन सिंह का, हीरापुर के राजा हृदय शाह का या झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का? तो इसमें आप लोग याद रखिए कि साहेगढ़ के जो राजा थे बख्त वली, इनका था ये। कौन? बोधन दुआ की बात हो रही है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अब आप देखिए कि संतावन क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सही सम्मिलित नहीं है पूछ रहा है। तो आप देखेंगे कि तीन तो आपके सही होंगे, एक आपका गलत होगा और आपको गलत चुनना होगा। तो ये तो आपकी जनजाति हो गई, ये उपजाति हो गई। गोंड, अगरिया, बैगा, बिझवार, भारिया, पटलिया, कोरकू, महार। तो इसमें याद रखिए गोंड क्या होगा, इसमें क्या लगाओगे?
गोंड अगरिया, बेगा बिजवार, भारिया पटी पटलिया और कोरकू महार। तो याद रखिए, अगर हम लोग अंतिम जो आपकी उत्तर कुंजी आई थी 2019 की, जो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की बात कर रहे हैं हम लोग, तो इसमें संतावन में आपका सी भी माना गया था और डी माना गया था, दोनों माने गए थे। ठीक है, अगर आप लोगों ने सी लगाया होगा तब भी आपको इसका, इसके नंबर मिले होंगे, और अगर आपने डी लगाया होगा तो भी इसके नंबर मिले होंगे। तो इसमें आपका सी भी सही था और डी भी सही था। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अंठावन, और देखिए इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं आपके स्टेट पीसीएस यानी कि यूपी पीसीएस में, बिहार पीसीएस में, या आप देखिए आपका यूपीएससी में, अब तो आपके मध्य प्रदेश में भी आने लगे हैं। निम्नलिखित वाक्यों पर आपको विचार करना है। मांडू धार जिले में है, मांडू में हिंडोला महल है। उक्त वाक्यों के आधार पर सही उत्तर चुनना है। केवल सत्य, एक सत्य है, केवल दो सत्य है, या दोनों असत्य हैं, या दोनों सत्य हैं। बताइए अंठावन में क्या लगाओगे? दोनों सत्य हैं आपके। और मांडू आप लोग देखते हैं ना, धार जिले में आप लोग घूमने भी गए होंगे, ऐतिहासिक तीर्थ है। चलिए दोनों डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनसठ। ए क्या कह रहा है? ए कह रहा है जल बिहारी का मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? छतरपुर में, सीधी में, होशंगाबाद में, सिवनी में। तो आप सभी को मालूम होगा कि छतरपुर में किया जाता है। कहाँ? छतरपुर में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने साठ। काठी है, ये जाति है, जनजाति है, काष्ठ शिल्प है या लोक नृत्य है? तो याद रखिए ये लोक नृत्य है। क्या होगा इसमें? साठ में डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, निम्नलिखित पुरस्कारों के प्रारंभ किए गए वर्षों के आधार पर प्रारंभ से बाद का सही क्रम आप लोगों को चुनना है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, ध्यानचंद पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार। बताइए इसमें क्या करोगे? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, और आप जानते हैं कि इसका नाम बदलकर अब कर दिया गया है, क्या बताओ, कुछ बता पाओगे? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। पहली बार ये उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में दिया गया था, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। प्रधानमंत्री साहब ने इसका नाम ही बदल दिया है। और अगर हम लोग ध्यानचंद पुरस्कार की बात करें, ध्यानचंद पुरस्कार, वैसे आपको बता दूं कि पहले से भी ध्यानचंद के नाम से एक पुरस्कार चलता था, समझ रहे हैं, लेकिन आप देखिए कि इन्होंने एक और नया लाकर शुरू कर दिया है। उसी में अब एक तरह से कंफ्यूजन और होगी बच्चों के, कौन सा कौन है, समझ रहे हैं। ये 2002 में शुरू किया गया था, खेलकूद के क्षेत्र में दिया जाता है। शायद मुझे लग रहा है कि मालूम ही ना हो इन्हें, समझ रहे। अगर अर्जुन पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार अर्जुन पुरस्कार की अगर बात की जाए तो यह पुरस्कार एक तरह से जो लगातार चार वर्ष तक बेहतरीन प्रदर्शन करता है, लीडर्स ऑफ क्वालिटी, खेल भावना या अनुशासन के लिए दिया जाता है। ये पहली बार उन्नीस सौ इकसठ में दिया गया था, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। द्रोणाचार्य, द्रोणाचार्य पुरस्कार अगर इसके बारे में भी बात करें हम लोग तो ये आप देखिए कि उन्नीस सौ पचासी में पहली बार दिया गया था। खेल और खेलों में उत्कृष्ट कोच होते हैं या गुरु होते हैं ना, उन्हें ही दिया जाता है एक तरह से, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इस तरह से आप लोग इसमें क्या लगाओगे, इकसठ में, इकसठ में होगा आपका, पहले आपका अर्जुन आएगा पुरस्कार, फिर आप देखेंगे कि आपका द्रोणाचार्य पुरस्कार आएगा, फिर आपका राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार आएगा, फिर ध्यानचंद पुरस्कार, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। सी ऑप्शन क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बासठ। एक कह रहा है कि रियो ओलंपिक 2016 के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक कौन था? शिव केशवर, नीरज चोपड़ा, सुशील कुमार, अभिनव बिंद्रा। तो आप सभी को मालूम होगा कि इसमें कौन था, अभिनव बिंद्रा। बासठ में क्या लगाओगे, डी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरसठ। 2018 के राष्ट्रमंडल खेलों की अंतिम पदक तालिका में भारत का क्रम क्या था? तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। तो याद रखिए तीसरा था इसमें। एक करंट अफेयर्स से जुड़े क्वेश्चन से। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौसठ। एक कह रहा है 2028 की ग्रीष्म ओलंपिक खेलों का आयोजन किस शहर में होगा? Amsterdam, Tokyo, Paris, Los Angeles. तो इसमें आप देखेंगे लॉस एंजल्स में होगा, यानी कि चौसठ में आप लोग डी लगाएंगे। चौसठ में क्या लगाओगे, डी लगाओगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंसठ। आई ए ए एफ का मुख्यालय कहाँ देखने को मिलेगा? आई ए ए एफ का मुख्यालय कहाँ देखने को मिलेगा? स्विट्जरलैंड, दक्षिण अफ्रीका, जर्मनी, मोनेको। तो इसका अगर आप बात करें तो इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा कहाँ? मोनेको में। कहाँ? मोनेको में। और वैसे आपको बता दूं कि सत्रह जुलाई उन्नीस सौ बारह में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियासठ। एक कह रहा है मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग के गठन के पश्चात कितनी बार आम पंचायत के आम निर्वाचन हो चुके हैं? तीन, चार, पाँच या छह? बताइए।
मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग के गठन जब से हुआ है, इसके पश्चात कितनी बार पंचायत के जो चुनाव देखते हैं ना, ये हो चुके हैं, बताइए इसमें से अगर आपको मालूम हुआ करे तो आप बता भी सकते हैं। तो याद रखिए 5 बार अभी तक हो चुके हैं। 66 में आप लोग सी ऑप्शन बिल्कुल सही लगाएंगे। और मैंने पहले भी आप लोगों से बोला हुआ है कि देखिए मध्य प्रदेश जो पंचायत, एक तरह से आप देखिए राज्य निर्-, निर्वाचन आयोग होता है, इसी तरह आप देखिए कि हर राज्य में आपको देखने को मिलेगा। और आपको एक और बात बता देता हूँ, और इसका काम होता है कि जो लोकल बॉडी के चुनाव होते हैं ना, जैसे पंचायत हो गया, या आप देखिए जनपद हो गया, जिला पंचायत हो गया, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, इन सब की देखभाल करता है। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। और संविधान के अनुच्छेद तीन सौ, माफ करिए दो सौ तैंतालीस या काम है या वो बंद किया गया है। ठीक है, इसकी व्यवस्था की गई है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इनसे भी अगर क्वेश्चंस पूछे तो बता दिया करिएगा। पहले अगर राज्य निर्वाचन आयोग की बात करें तो याद रखिए श्री एन बी लोहानी साहब थे, लोहिनी साहब थे मध्य प्रदेश के पहले वित्त आयोग। और 1 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे में राज्य निर्वाचन आयोग का गठन हुआ था, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 67, राज्य निर्वाचन आयोग नगरीय निकायों के निर्वाचन का संचालन किस अनुच्छेद के तहत करते हैं? दो सौ तैंतालीस के, दो सौ तैंतालीस एल, दो सौ तैंतालीस एम, दो सौ तैंतालीस एन। तो याद रखिए इसमें आप लोग 67 में क्या लगाओगे? 67 में लगाओगे आप लोग ए ऑप्शन, तीन सौ, माफ करिए दो सौ तैंतालीस के, तीन सौ पे कहाँ चले जाते हैं हम लोग, 67 में ए ऑप्शन। 68 है पंचायती राज्य राज्य विषय संबंध संविधान की किस सूची के अंतर्गत आता है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए राज्य सूची का विषय है। एक बात और आपको बता देते हैं, देखिए सातवीं अनुसूची आप लोगों ने पढ़ा होगा और इसमें आप लोगों ने 3 सूचियों के बारे में पढ़ा होगा, और इसमें समवर्ती सूची होती है आपकी, एक आप देखते हैं कि राज्य सूची होती है, एक संघ सूची होती है। संघ सूची पर आप देखिए कि केंद्र सरकार, संघ सरकार आपकी कानून बनाती है। राज्य सूची पर आप देखिए राज्य सरकारें, लेकिन कुछ कुछ स्थिति ऐसी भी होती है जब हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल आप देखिए लगा हो, उस समय तो आप देखते हैं कि पूरी तरह से आप समझते हैं, या फिर आप देखिए राज्यपाल, राष्ट्रपति शासन आपके राज्य में लगा है, तब भी आप देखिए संघ सरकार राज्य सूची के विषय पर भी कानून बना सकती है। और जो समवर्ती सूची होती है इस पर दोनों सरकारें कानून बना सकती है, राज्य भी और केंद्र भी। लेकिन अगर दोनों में मतभेद है तो एक बात और याद रखिए कि आपका केंद्र का कानून जो होगा वो शक्तिशाली होगा, वो ही मान होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनहत्तर। एक कह रहा है संविधान के कौन से भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान सम्मिलित किए गए हैं? भाग छह में, भाग सात में, भाग आठ में, भाग नौ में। संविधान के कौन से भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान किए गए हैं? तो उनहत्तर में क्या लगाओगे आप लोग? भाग नौ में आप लोग देखते होंगे। आप लोगों ने तिहत्तरवां संविधान संशोधन पढ़ा है ना, उसी की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने सत्तर। ये कह रहा है कि मध्य प्रदेश के निम्नलिखित शहरों में किसकी जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार 10 लाख से अधिक नहीं है? भोपाल की, उज्जैन की, ग्वालियर की, जबलपुर की। तो ये बात याद रखिए, उज्जैन की नहीं है, बाकी भोपाल, ग्वालियर सबकी है, ठीक है। तो जनगणना से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो इन्हें भी आप लोग पढ़ लिया करिएगा। जीएसपी का मतलब क्या है? जावा सिंपल पैसेज या जावा सिस्टम प्रोटोकॉल या जावा सर्वर पैसेज या जावा सर्वर प्रोटोकॉल। तो याद रखिए इकहत्तर में आपका जावा सर्वर पैसेज जे जैस होगा, ठीक है, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, इकहत्तर में सी। अगला क्वेश्चन है बहत्तर। बिंग एक वेब सर वेब सर्च इंजन है जिसका स्वामित्व और संचालन द्वारा किया जाता है, माइक्रोसॉफ्ट, याहू, अल्फाबेट इंक या अमेजॉन द्वारा। तो याद रखिए इसमें आपका माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट आप लोग कंपनी देखते हैं ना, उसी के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है तिहत्तर। वेब कॉलर को, को इस रूप में जाना जाता है, link directory, search optimiser, web spider, web manager. तो इसमें याद रखिए आपका वेब स्पाइडर, तिहत्तर में आपका सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन हमारे सामने चौहत्तर। ए कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस समूह में केवल आउटपुट डिवाइस है, इनपुट नहीं है, आप दे नहीं रहे, आउटपुट मतलब आपको मिल रहा है। Scanner printer monitor, keyboard printer monitor, mouse printer monitor और प्लॉटर प्रिंटर मॉनिटर। तो चौहत्तर में आप लोग देखेंगे प्लॉटर प्रिंटर मॉनिटर। कीबोर्ड से आप लोग देखते हैं कि आप लोग कंप्यूटर में अपना इनपुट देते हैं, माउस से भी आप लोग देखते हैं, तो ये आप लोग याद रखिएगा। स्कैनर से भी आप लोग देखते हैं। तो इसमें चौहत्तर में आप लोग डी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पचहत्तर। अपने ब्राउजर में सहेज कर किसी पसंदीदा वेबसाइट को जल्दी से एक्सेस करने का एक तरीका है, कुकी, बुकमार्क, ब्लॉग, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिए बुकमार्क, बुकमार्क बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगर आप लोग कंप्यूटर चलाते होंगे तो आपने देखा होगा लैपटॉप में आप लोग इसे कर लेते हैं और डायरेक्ट उस वेबसाइट पर पहुंच जाते हैं आप लोग हमेशा के लिए, मतलब जल्दी कभी उसे वेबसाइट को खोलना है तो एक तरह से सेव ही समझिए उसे।
अगला क्वेश्चन है छिहत्तर, कब न्यायालय सिविल संरक्षण अधिनियम 1955 की धारा 12 के अंतर्गत अपराध उपधारणा करेगा कि अपराध अस्पृश्यता के आधार पर कारित किया गया है? अस्पृश्यता के अंत की बात किस आर्टिकल में की गई है, आप लोग बताइएगा। ए कह रहा है जब यह केवल अनुसूचित जाति के सदस्य से संबंधित हो, बी कह रहा है यह केवल अनुसूचित जनजाति के सदस्य से संबंधित हो, और सी कह रहा है जब यह अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति दोनों के सदस्यों से संबंधित हो, और डी हो कह रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो छिहत्तर में आप लोग लगाओगे ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, यह केवल अनुसूचित जाति के सदस्य से संबंधित है, यानी कि छिहत्तर में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, देखिए इन सभी एक्ट के बारे में विस्तार से पढ़ा हुआ है, तो आप लोग प्लेलिस्ट सूची में जाकर देखिए, बहुत सारा मटेरियल आप, आपको मिल जाएगा। सतहत्तर कह रहा है कि यदि कोई व्यक्ति अस्पृश्यता के आधार पर किसी व्यक्ति को अस्पताल या औषधालय या शिक्षा संस्थान में प्रवेश से इनकार करता है, तब यह सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम अधिनियम 1955 की किस धारा के अंतर्गत दंडनीय है? चार, पाँच, छः, सात। और मुझे लगता है कि आप लोग देखिए, अगर इन एक्ट के प्रति जागरूक हैं तो आपके साथ किसी के साथ भी इस तरह का भेदभाव होता है तो आप लोग न्यायालय की शरण ले सकते हैं, आपकी रक्षा की जाएगी। तो इसमें आप देखेंगे सतहत्तर में आपका धारा पाँच होगा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है अठहत्तर, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी प्रवृत्त हुआ था। एक जनवरी उन्नीस सौ नब्बे, तीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे, ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ नवासी, बारह सितंबर उन्नीस सौ नवासी। तो ये तो आपको मालूम होना चाहिए कि तीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे में, तीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे में, अठहत्तर में बी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने उन्यासी, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो तीन तो आपके सत्य होंगे, एक असत्य होगा, और आपको असत्य चुनना है। क्या करना है? असत्य चुनना है। एक कह रहा है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के अंतर्गत अपराध ऐसे व्यक्ति द्वारा कारित किया जाता है जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है। बी कह रहा है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम की धारा चौदह एक में स्थापित अनन्य विशेष न्यायालय धारा दो घा में परिभाषित है। सी कह रहा है पीड़ित अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम की धारा दो इना का में परिभाषित है। और डी कह रहा है आश्रित अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम की धारा दो खा खा में परिभाषित है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? तो याद रखिए इसमें आपका बी ऑप्शन गलत होगा, बाकी आपके तीनों सही होंगे। उन्यासी में बी रहेगा, बाकी आपके तीनों सही हैं, लेकिन इसमें असत्य पूछ रहा था इसलिए बी गलत है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अस्सी। एक कह रहा है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत किस निर्णय दंडादेश या आदेश के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील होती है? केवल तथ्यों के संबंध में, केवल विधि के संबंध में, तथ्यों और विधि दोनों के संबंध में, उपयुक्त में से कोई नहीं। और आप देखिए जब तक इसे, इसे सिलेबस से हटा नहीं गया था इन सभी एक्ट को, अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चन आते थे।
समझ रहे हैं? अस्सी में आप लोग लगाएंगे सी ऑप्शन, तथ्यों और विधि दोनों के संबंध में आप लोग, ठीक है, अस्सी में आपका सी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यासी, ये कह रहा है भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन थे? Doctor Vikram Ambalal Sarabhai, doctor Satish Dhawan, doctor Homi J Bhabha, doctor Krishna Swamy Kasturi Rangan, Kasturi Rangan. तो आप सभी जानते हैं कि इसमें आपके कौन थे? डॉक्टर विक्रम अंबालाल साराभाई, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। इन्हें भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक के रूप में माना जाता है। इक्यासी में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बयासी, एक कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी कोशिकाएं मनुष्य में एंड्रोजन हार्मोन को स्रावित करती है? स्टॉली कोशिकाएं, लेडिग कोशिकाएं या जर्मिनल कोशिकाएं या म्यूकस श्लेष्म कोशिकाएं। तो याद रखिए इसमें आपका लेडिंग कोशिकाएं होगा, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरासी, वैश्विक ताप की वृद्धि के लिए निम्न में से कौन सी गैस का योगदान अधिकतम है? Carbon dioxide, chlorofluorocarbon, nitrous oxide, methane. तो याद रखिए इसमें आप लोग कार्बन डाइऑक्साइड, और कार्बन डाइऑक्साइड की भी जरूरत होती है, सी ओ टू की भी। आप देखते हैं कि पेड़ उनका उपयोग करते हैं, हमें ऑक्सीजन देते हैं, तो पेड़ों के लिए वो भी जरूरी रहती है। तो तिरासी में ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने चौरासी, ये कह रहा है मानव शरीर में किस तत्व का प्रतिशत सबसे अधिक होता है? हाइड्रोजन का, नाइट्रोजन का, कार्बन का, ऑक्सीजन का। तो ये तो आपको मालूम होगा कि ऑक्सीजन का ही होगा, ऑक्सीजन की सबसे ज़्यादा हमें जरूरत होती है। चौरासी में डी होगा। पचासी कह रहा है अफीम किस श्रेणी का दवा के अंतर्गत आता है? अवसादकारी, उत्तेजक, विभ्रांतिकारक, उपयुक्त में से कोई नहीं। उपयुक्त में से कोई नहीं, बताइए। तो इसमें याद रखना होगा आपको कि ये आता है आपका अवसादकारी, और अफीम का आप लोग देखते होंगे कि नशे के रूप में उपयोग हो रहा है, उसी की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियासी, 2019 में नई दिल्ली में आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे? अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, भूटान के राजा जिग्मे खेसर नामग्येल वांगचुक, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा। तो आप सभी को मालूम होगा कि दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा। और एक बात आपको और बता दें, आपके मन में कई बार डाउट रह, रहता है। एक तो आपका 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, एक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास और एक 26 जनवरी, यानी कि 15 अगस्त, 26 नवंबर और 26 जनवरी। तो आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आपको आज़ादी मिली, तो स्वतंत्रता दिवस के रूप में, स्वतंत्रता दिवस के रूप में या आज़ादी के रूप में आप लोग 15 अगस्त को मना लेते हैं। 26 नवंबर को आप सभी जानते हैं कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान के कुछ प्रावधान लागू हो चुके थे, तो इसे संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। और 26 जनवरी 1950 को आप देखिए पूरी तरह से संविधान लागू हो चुका था, कई संस्थाओं का जन्म हो चुका था, तो इसे गणतंत्र दिवस के रूप में आप लोग मनाते हैं। तो छियासी में आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन है सतासी, वर्ष 2015 में इंदौर में आयोजित तीसरे अंतर्राष्ट्रीय धम्म धर्मा संगोष्ठी के विशिष्ट अतिथि थे श्री रानिल विक्रमसिंघे श्रीलंका के, श्री लिम्पो दामचो दोर्जी ये भूटान के, श्री के के पी शर्मा ओली नेपाल के, सुश्री आंग सान सू की म्यांमार के। ये सभी देश हमारे पड़ोसी ही हैं। तो इसमें आप अगर देखें तो आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। सतासी में बी, श्री लैम्पो दामचो दोर्जी भूटान के हैं। अगला क्वेश्चन अगर हम लोग देखें, एक कह रहा है अठासी दो हज़ार अठारह में भारत सरकार द्वारा प्रारंभ विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना का नाम क्या है? दीनदयाल चलित हॉस्पिटल योजना, आम आदमी बीमा योजना, अरुणिमा योजना, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो आप देखिए कि इसमें डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और ये जब योजना आई हुई तो बड़ा हंगामा हुआ था, बड़ा सत्ता पक्ष के द्वारा इसका आप देखा होगा कि आप लोगों ने प्रचार प्रसार करवाया जा रहा था। हाँ, और ये भी बात है कि काफ़ी लाभ मिला है लोगों को इससे। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आयोग आरोग्य योजना। और इसमें आप देखिए एक तरह से हर परिवार को आप कहिए पाँच लाख आपने देखा होगा कि पिता परिवार के हिसाब से मुफ्त उन्हें स्वास्थ्य व्यवस्था उपलब्ध होती है इलाज करवाने के लिए। तो यही हाल है इसका। और इनसे क्वेश्चंस भी इस तरह की योजनाओं से आते रहते हैं। वैसे आपको मुझे लगता है कि मालूम भी होना चाहिए, होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। और ये आपका देखिए 2017 की जो स्वास्थ्य राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति थी ना, इसकी सिफारिश के अनुसार शुरू की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग फिलहाल। इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है नवासी, मध्य प्रदेश में गरीब परिवारों के विवाह योग्य कन्याओं की आर्थिक सहायता हेतु मुख्यमंत्री कन्या दान योजना की राशि को 2019 में बढ़ाकर कितनी कर दी गई? तीस हजार, चालीस हजार, इक्यावन हजार, इकसठ हजार। तो इसमें आप याद रखिए इक्यावन हजार। और इक्यावन एक तरह से लकी नंबर माना जाता है आपके देश में। आप लोग कभी शादी में जाते होंगे तो इक्यावन रुपया लिखवा के आते होंगे। सी ऑप्शन लगाएंगे नवासी में, ठीक है। नब्बे, सन 2019 में किस भारतीय लघु फिल्म ने ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त किया है? Period end of sentence, Piper, camera, India daughters.
तो याद रखिए इसमें पीरियड एंड ऑफ सेंटेंस। नब्बे में क्या लगाओगे? ए। इक्यानवे है आपका 1942 के बुंदेला विद्रोह में प्रमुख भागीदारी देने वाले राजा हृदय सिंह किस स्थान के जमींदार थे? चावरपाठा, देवरी, सुबातला, हीरापुर। तो ये थे आपके हीरापुर के थे। इक्यानवे में क्या होगा? डी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बावन। एक कह रहा है ब्रिटिश भारत में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा की गई थी? भारतीय कौंसिल अधिनियम अठारह सौ बानवे, मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम उन्नीस सौ नौ, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार उन्नीस सौ उन्नीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। तो इसमें आप लोग देखेंगे बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, मिंटो मार्ले सुधार उन्नीस सौ उन्नीस की, उन्नीस सौ नौ की बात हो रही है। और आप देखिए कि उन्नीस सौ जो पैंतीस का है अधिनियम, सबसे ज़्यादा इसका प्रभाव आपको संविधान पर देखने को मिलेगा। बानवे में आपका बी रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन है आपके सामने तिरानवे, अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में भोपाल के किस वीर ने बहादुरीपूर्ण मुख्य संघर्ष का कर बलिदान दिया था? फाजिल मोहम्मद खान, शेख रमजान, दोस्त मोहम्मद खान, हबीबुल्ला खान। तो याद रखिए फाजिल मोहम्मद खान। तिरानवे में ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। और रानी लक्ष्मीबाई का आप लोगों ने नाम सुना होगा, झांसी की रानी के नाम से आप लोगों ने जानते हैं। इनका बनारस में नाम हुआ, जन्म हुआ था। और आप देखिए कि झांसी में इनकी शादी होती है, ग्वालियर में इनकी डेथ हो जाती है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ही अठारह सौ अंठावन में। और फूलबाग आप लोग गए होंगे ग्वालियर में, तो आपको वहाँ समाधि भी इनकी देखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन है? स्वामी सिद्धानंद, महर्षि डी के डी के कर्वे, स्वामी दयानंद सरस्वती, श्री पंडित श्री शर्मा आचार्य। तो इसमें याद रखिए आपका स्वामी दयानंद सरस्वती। चौरानवे में क्या होगा? सी। चौरानवे में सी। क्वेश्चन है आपके सामने पंचानवे, रेशम बुनकरों की श्रेणी की जानकारी निम्नलिखित में से किस शिलालेख से मिलती है? दसपुर शिलालेख, प्रयाग प्रशस्ति, एरन शिलालेख, हाथी गुफा शिलालेख। दसपुर शिलालेख में मिलती है, ठीक है। ये भी आप लोग मंदसौर आप लोगों ने देखा होगा, वही देखने को मिलेगा। पंचानवे में आपका ए। छियानवे है आपका निम्नलिखित में से कौन जलप्रपात नर्मदा नदी पर नहीं है? कपिल धारा, भालकुंड, दुग्ध धारा, भेड़ाघाट। तो इसमें छियानवे में आप देखेंगे कि आपका भालकुंड नहीं है, बाकी तीन आप देखने को मिलेंगे, तो बी ऑप्शन होगा। और आप देखेंगे नर्मदा नदी मध्य प्रदेश से ही निकलती है। क्वेश्चन है आपके सामने संतानवे, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग मध्य प्रदेश राज्य से नहीं गुजरता है? N H three, N H twelve, N H seven, N H eight. तो एन एच एट नहीं गुजरता है, बाकी तीनों आप देखेंगे गुजरते हैं। संतानवे में आपका डी।
अगला क्वेश्चन है अंठानवे, सूची एक सूची दो को सम्मिलित करना कर नीचे जो कूट दिए गए इनका सही उत्तर एक तरह से चुनना है। प्राकृतिक आपदा हो गई, प्रभावित क्षेत्र हो गए, बाढ़ हिमालय क्षेत्र, भूकंप उत्तर प्रदेश व बिहार के मैदान, सूखा पश्चिमी व मध्य प्रदेश भारत के क्षेत्र, सुनामी भारत का तटीय क्षेत्र। तो इसमें आप लोग क्या करोगे बताइए कुछ। बाढ़ आप देखिए कि उत्तर प्रदेश बिहार के मैदान में ज़्यादा आती है। भूकंप ये आपका हिमालय क्षेत्र में देखने को मिलेगा। सूखा ये आप देखिए पश्चिम के मध्य भारत के क्षेत्र में, सुनामी आपको भारत के तटीय क्षेत्र में देखने को मिलेगी। इस तरह से आप देखेंगे कि इसमें आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, अंठावन में ए, अंठावन में ए, बड़े जल्दी खत्म करने का विचार है। अगला क्वेश्चन है निन्यानवे, निम्नलिखित में से कौन सा समूहन सही नहीं है? तो तीन होंगे, एक आपका गलत होगा, तीन सही होंगे। टेलीग्राफ पठार हिंद महासागर, कोको कटक प्रशांत महासागर, वेल्विस कटक अंध महासागर, अगलुहास बेसिन हिंद महासागर। तो इसमें याद रखिए ए आपका गलत होगा और बाकी तीन आपके बिल्कुल सही होंगे, निन्यानवे में ए। और अंतिम क्वेश्चन है आपका सौ, भारत का अपना पड़ोसी देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा के विस्तार का आरोही क्रम क्या है? चीन, बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल, नेपाल पाकिस्तान चीन बांग्लादेश, नेपाल पाकिस्तान बांग्लादेश चीन और पाकिस्तान नेपाल चीन बांग्लादेश। तो याद रखिए नेपाल पाकिस्तान चीन बांग्लादेश। और एक बात और आपको बता देते हैं कि ये हमारे सभी भी पड़ोसी हैं तभी तो बता रहे हैं। सबसे ज़्यादा सीमा बांग्लादेश से लगती है, फिर चाइना, फिर पाकिस्तान, फिर नेपाल। और ये आपका M P P S C prelims 2019 का पेपर पहला निपट चुका है। और कुछ कमी रह गई हो तो आप लोग सुझाव दे सकते हैं, बता सकते हैं कमी को। चलिए तो हम लोग 2020 का M P P S C prelims का पहला पेपर, उस पर भी हम लोग विस्तार से बात करेंगे। तब तक आप लोग एंजॉय करते रहिए, हम लोग तो मिलते ही रहेंगे।